नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। एक दो चीज़ें देखो जो भविष्य के लिए बहुत अच्छी संकेत कर रहे हैं, बहुत ही शानदार संकेत देती हुई हथेली दे रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें, ये आपकी जीवन की रेखा है, ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है, ये आपकी हृदय की रेखा है। ठीक, बहुत सुंदर है तीनों रेखाएं। और यहाँ से निकलती हुई धीरे धीरे आगे बढ़ती हुई ये आपकी करियर और धन की रेखा है, लक लाइन जिसको कहते हैं, जो आपके भाग्य को दिखाती है, जिसके लिए ज्योतिष को माना जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखें तो इन रेखाओं से एक आकृति बन रही है जो अंग्रेजी के एम आकृति के अनुसार दिखाई दे रही है, एम आकृति दिख रही है। इसका मतलब है कि जो आपके पंच तत्व हैं, पंच महाभूत हैं, जिनसे आपका शरीर बना हुआ है, जो आपके शरीर के अष्ट चक्र हैं, नवद्वार हैं, पंच महाकोश हैं और पांच ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं, जो आराध्य देव हैं, वो भगवान शंकर हैं, शिव हैं, देवादिदेव महादेव हैं, और जो आपकी अधिष्ठात्री देवी हैं वो माँ पार्वती हैं। और जीवन में जितना ज़्यादा शरणागति जाएंगे उतनी ही दिव्यता और भव्यता की निश्चित तौर पे प्राप्ति होगी। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखें तो ये एम अक्षर एक और चीज़ भी बताता है, ये धन साइन भी है, धन का निशान भी आपकी हथेली में है, लेकिन ये थोड़ी देर से जो है धन देता है। ये स्पष्ट कह रहा है कि आपके जीवन काल का छत्तीसवें वर्ष से लेके पचपनवें वर्ष के बीच में धन के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, शानदार योग बने हुए हैं और आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ऊंची रहने वाली है 36 से लेके 55 ईयर के बीच में। और 36 में आपका भाग्योदय भी दिखाई दे रहा है, आपका भाग्य उदय हो रहा है। तो जब भाग्य उदय होता है तमाम चीज़ों से व्यक्ति को छुटकारा मिलता है और कहीं ना कहीं जीवन में स्थायित्व आता है।
चाहे जो है रिश्तों को लेके हो, चाहे धन और करियर को लेके हो, चाहे जो है समाज में प्रतिष्ठा को लेके हो, चाहे आपका निवास को लेके हो, चाहे आपके स्वास्थ्य को लेके हो, हर जगह से व्यक्ति के जीवन में अस्थायित्व आना शुरू हो जाता है। ईश्वर की कृपा व्यक्ति के ऊपर बहुत अधिक होने बैठ जाती है और व्यक्ति के काम कहीं ना कहीं बनने लगते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे छत्तीसवें वर्ष में निश्चित तौर पे आपका भाग्योदय स्पष्ट दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो एक चीज और है, आपके जीवन में शादी का सौभाग्य भी प्राप्त होने वाला है, लेकिन इसके योग भी पैंतीसवें वर्ष तक बन रहे हैं। आप कुछ चीज़ों को करें, कुछ उपाय करें और इस चीज़ में जो है अपनी रिसर्च जारी रखें, खोज जारी रखें और मेहनत करें, अच्छा रिश्ता आपको मिलेगा। और कहीं ना कहीं जो है पैंतीसवें या छत्तीसवें वर्ष तक आपकी शादी हो जाएगी, आप दाम्पत्य जीवन के बंधन में बंध जाएंगे। अब एक चीज़ और दिखाई दे रही है, आप अपनी अगर जो है जीवन की रेखा को देखें तो जीवन की रेखा चंद्रमा पे आती हुई दिख रही है और इस पे केतु का प्रभाव पड़ रहा है। इसका मतलब क्या है कि अपने जन्म स्थान से दूर आपकी तरक्की होगी, जन्म स्थान में रहकर आपकी तरक्की नहीं होगी। जिस प्रकार की आप तरक्की चाहते हैं, कामयाबी चाहते हैं, जन्म स्थान में रहकर वो कामयाबी आपको नहीं मिल पाएगी, एक सामान्य व्यक्तित्व बनकर आपका रह जाएगा। तो जन्म स्थान से दूर, चाहे विदेश में हो, दूसरे देश में हो, दूसरे शहर में हो, ठीक है ना, तो वहाँ जाके आपकी तरक्की दिखाई दे रही है। आपका कर्म क्षेत्र जन्म स्थान से दूर है। दूसरी बात, चंद्रमा और केतु का प्रभाव जब जीवन की लकीर पे पड़ता है तो जीवन का जो प्रारंभिक दौर रहता है, कम से कम अड़तीसवें वर्ष तक का, थर्टी एट ईयर तक का, उसमें कई बार संघर्ष बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कई बार उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा जो है दिखाई देते हैं, कई बार अस्थिरता का सामना व्यक्ति को बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। ऐसा लगता है अब जीवन में कुछ है ही नहीं, जीवन बहुत मुश्किल में पड़ गया है, संघर्ष के सिवा, तकलीफों के सिवा आपके जीवन में कुछ नहीं है, इस प्रकार की चीज़ें आती हैं। लेकिन प्रारंभिक दौर गुजरने के बाद व्यक्ति के जीवन में स्टेबिलिटी आ जाती है, अस्थायित्व तो बहुत ज़्यादा आ जाता है और व्यक्ति को इसका लाभ बहुत अच्छा मिलता है। तीसरी बात आप देखेंगे, यहाँ पे एक त्रिकोण स्पष्ट बन रहा है। इसका मतलब है कि आने वाले समय में, अब ये 38 या 40 के बाद का समय की बात है, ये तब जाके फल देगा। एक्यूरेट यही बता रही है आपकी हथेली। आप एक से ज़्यादा स्रोतों से अपने जीवन काल में खूब धन कमाएंगे, ये आपकी हथेली का ये त्रिभुज बता रहा है। अब ये बात तो हो गई। अब आपने कुछ चीज़ों का अपने जीवन काल में ध्यान रखना है। ये कौन सी चीज़ बता रही है? ये चीज़ बता रही है, ये कुबड़ जो निकल रही है ना, और शुक्र का पर्वत जो फूल रहा है ना, ये चीज़ स्पष्ट तरीके से बता रही है कि जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचना है। जल्दबाजी में आकर कोई काम नहीं करना है, ये आपको नुकसान देगा। उतावलेपन में कोई बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेना है और भावनाओं के वशीभूत होकर बहुत बड़ा डिसीजन नहीं लेना है, निर्णय नहीं लेना है। अगर आप इन चीज़ों से नहीं बचती हैं, इन चीज़ों के जाल में फंस जाती हैं, तो जीवन काल में संघर्ष की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, धन हानि भी होगी। और कम से कम आपको 42 ईयर तक, बयालीसवें वर्ष तक व्यवसाय बिजनेस जो है बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए। ये व्यवसाय में नुकसान की संभावना को दिखा रहा है। और यदि बहुत ज़रूरी हो व्यवसाय करना, व्यापार करना, तो पार्टनरशिप में व्यापार ना करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा, इस चीज़ को आप संभल जाएं। और ख़ासकर जीवन में धन कमाने की जो स्थिति है वो थोड़ी सी लेट बन रही है। यहाँ पे यहाँ पे 36 ईयर में आपकी धन कमाने की स्थितियाँ आती हुई दिखाई दे रही है और फिर ये बड़े रूप लेंगी आपकी बयालीसवें वर्ष की उम्र से। लेकिन बुढ़ापा आपका बहुत अच्छा रहेगा, खासकर छप्पन वर्ष की आयु के बाद दोबारा आपका यहाँ पे जो है बहुत अच्छा समय आ रहा है, तो बुढ़ापा बहुत अच्छा रहेगा और चीज़ें छत्तीसवें वर्ष से बहुत अच्छी उभरेंगी, जो बयालीसवें वर्ष में जाके अपनी पीक में आ जाएंगी। लेकिन आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। शुक्र के कारण कहीं ना कहीं जो है पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, जिसको हम साठिका की प्रॉब्लम कहते हैं, इनकी संभावना बढ़ती हुई उम्र के साथ साथ दिखाई दे रही है। तो योगा है, प्राणायाम है, मेडिटेशन है, इन चीज़ों की तरफ आप ध्यान देंगे तो ये समस्याएं नहीं आएंगी, ठीक है ना। ये चीज़ हुई आपकी कुछ खास थी हथेली में। अब कुछ गलत चीज़ें भी आपकी हथेली में हैं जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा परेशान किया है और अभी भी कर रही है। आपकी हथेली में गुरु चांडाल योग बन रहा है। किससे बनता है गुरु चांडाल योग, हथेली में या कुंडली में? कुंडली का मुझे ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन हथेली में एक्यूरेट आपको जो है अगर ऐसी स्थिति दिखे तो निश्चित तौर पे जो है ये समझ लीजिएगा आपके जीवन में गुरु चांडाल योग का प्रभाव पड़ रहा है। जब भी आप देखेंगे ये वाली जो उंगली है जिसको हम इंडेक्स की फिंगर कहते हैं, हिंदी में तर्जनी कहते हैं, इसका जो ये मूल वाला भाग होता है जिसको हम जुपिटर का माउंट कहते हैं, और हमारी हथेली में बैठने वाली ये प्रथम आचार्य ग्रह है, ऋषि ग्रह है, इनको देवताओं का गुरु माना गया है और ये देवगुरु बृहस्पति है। जब ये इस प्रकार से जो है शनि की तरफ भाग रहे होंगे, इस मिडिल फिंगर की पर्वत की तरफ, शनि पर्वत है ये, इसकी तरफ इस प्रकार से भाग रहे हों और यहाँ पे जो है ये दब रहे हों धीरे धीरे, जैसे आपकी हथेली में है, और निम्न मंगल से रेखाएं आकर के इस प्रकार से आपकी मुख्य रेखाओं को काट रहे हों, मानी राहु का प्रभाव पड़ रहा हो, वो भी मारक राहु का, और आपका केतु का भाग जो है दूषित हो रहा हो इस प्रकार से, तो निश्चित रूप से ये एक विष योग बनाता है, इसको कहते हैं गुरु चांडाल योग। अब क्या-क्या चीजें घटित होती हैं खुद समझ लीजिएगा। सबसे पहले गुरु का कुप्रभाव पड़ता है। क्या पड़ता है? जब ये नीचे की तरफ भागता है ना, तो परिवार को लेके चिंताएं देता है, खासकर दाम्पत्य जीवन को लेके, परिवार को लेके, कुटुंब को लेके व्यक्ति के जीवन में चिंताएं उभरती हैं। या अगर हम माने तो उसका जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं। अब इसमें राहु भी आ गया और केतु भी आ गया, तो ज़्यादातर संभावनाएं ये होती है, अगर आपका विवाह नहीं हुआ है तो विवाह नहीं हो पाता है, अड़चने बहुत ज़्यादा आ जाती हैं, ठीक है ना, और विवाह हो नहीं पाता है। अगर विवाह हो गया हो आपका और कहीं ना कहीं ऐसी स्थितियां बन जाती है कभी-कभी कि विवाह टूट जाता है, ठीक है ना, और फिर व्यक्ति जो है अलग हो जाता है।
और दोबारा विवाह करने में बड़ी मुश्किलें आती हैं। अगर ऐसा कुछ हुआ है तो आप कोशिश करें थर्टी सिक्स ईयर तक आपका कहीं ना कहीं शादी हो जाएगी और आप दाम्पत्य जीवन के बंधन में बंध जाएंगे। अब जब बृहस्पति इस प्रकार से बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है, क्योंकि ये सबसे मुख्य ग्रह है हमारे पौराणिक शास्त्रों के अनुसार, तो ये बताता है कि आपके अंदर कितना भी नॉलेज है, कितना भी ज्ञान है, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाएगा। अगर मिल भी गया, आप उसको सही से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे उस नॉलेज को। ऐसे में विवाह नहीं हुआ है तो विवाह होने में अड़चने आएंगी, विवाह नहीं हो पाएगा समय पे। और विवाह हो गया हो तो आपका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा नहीं रहेगा। ऐसे में कहीं ना कहीं संतान को लेके भी चिंताएं रहती हैं। पैतृक संपत्ति कितनी भी हो उसका लाभ नहीं मिल पाता है, ठीक है ना। और ऐसे में धन को लेके भी संघर्ष की स्थिति बनी रहती है। और सभी प्रकार के जो सुख हैं जो मनुष्य जीवन के लिए बहुत ज़रूरी चाहिए होती है, बृहस्पति के इस प्रकार से कमज़ोर होने से वो सुख व्यक्ति को नहीं मिल पाते हैं उस रूप में। और ऐसे में एक सही दिशा दिखाने वाला व्यक्ति ऐसे लोगों को नहीं मिलता है। अगर मिल भी गया तो ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, ये पता नहीं इनको समझ में नहीं आता है ज़्यादातर मामले में कि ये व्यक्ति कर क्या रहा है। एक ही बात को दस बार पूछेंगे, दस बार कहेंगे नहीं ये तो ये है, ये तो ये है, इस प्रकार की कंफ्यूजन को भी ये बताता है, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं जीवन में बहुत कड़ा संघर्ष, बहुत बड़ा संघर्ष इनको झेलना पड़ता है। और कई बार तो अपने आप को ये लोग अकेला महसूस करते हैं अगर गुरु ऐसा हो, ठीक है ना। और ख़ासकर शिक्षा का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चिकित्सा का क्षेत्र हो, मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, वाणिज्य का क्षेत्र हो, कानून का क्षेत्र हो और राजनीति का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में व्यक्ति काम कर रहा हो या काम करने की सोच रहा हो तो चीज़ें बहुत सामान्य रहती हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से नहीं उभर पाती हैं। अब इसमें गुरु चांडाल योग में अगला प्रभाव पड़ता है आपके राहु का। अब ये राहु रेखाएं मारक है। सबसे पहले ये आपकी जीवन की रेखा को काटती है, मानी जीवन पर प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहली मुश्किल ये आती है कि कदम कदम पर ऐसे लोगों को मुश्किलों का सामना जीवन में करना पड़ता है।
और दूसरा ये करियर और धन की रेखा को काट रही है। तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह उतार चढ़ाव झेलने पड़ते हैं। फिर ये यहाँ पे अगर हम देखें तो मस्तिष्क की लकीर को काट रही है। तो मस्तिष्क की लकीर को काटना मतलब जो है तनाव देना, बेवजह की चिंताएं देना, चौबीसों घंटे तनाव में गुजरना, ये इन चीज़ों को ये देता है। फिर ये क्या करता है, ये राहु को दूषित कर लेता है, तो कुछ चीज़ें घटती हैं। ऐसे में अगर आप नौकरी कर रहे हैं या आप जो है कुछ व्यवसाय कर रहे हैं तो एकाएक बड़ा नुकसान हो जाता है। नौकरी हो तो नौकरी छूट जाती है या कोई आप पे ब्लेम लग जाता है। अगर व्यापार कर व्यापार कर रहे हैं तो नुकसान हो जाता है। अगर कहीं ये नहीं हुआ आपके जीवन में तो फिर ये कहीं ना कहीं धन हानि कराता है और आपको कर्जे के दलदल में डुबा लेता है और उस कर्जे से फिर उबरना मुश्किल हो जाता है। अगर ये इससे आप कहीं बच गए, फिर ये आपकी रिश्तों पे ज़्यादातर प्रभाव देता है। कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति आती है कि रिश्ते टूट जाते हैं, रिश्तों का सुख नहीं मिल पाता है। अगर ये भी हो गया और इस पे ज़्यादा प्रभाव आपके जीवन पर नहीं पड़ा तो फिर ये कोर्ट कचहरी का मामला बनाता है। क्रिया किसी ने भरा किसी ने, ठीक है ना, व्यक्ति को कोर्ट कचहरी के मामलों को झेलना पड़ता है। अगर इससे भी आप कहीं ना कहीं बच गए तो फिर ये रहस्यमय बीमारी उत्पन्न करता है। पता नहीं चलता ये बीमारी कहाँ से आया है, इसका इलाज क्या है, और लंबे दौर तक व्यक्ति इस बीमारी में जो है इसको झेलता रहता। कई बार तो ऐसे लोगों के ऑपरेशन वगैरह हो जाते हैं, सर्जरी हो जाती है, ये इस प्रकार की चीज़ों को देता है। कई बार ऐसे लोगों के दुर्घटनाएं हो जाती हैं, ठीक है ना, जिससे फिजिकल प्रॉब्लम आ जाती है, स्वास्थ्य को लेके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम झेलना पड़ता है। तो ये राहु का जीवन पर प्रभाव पड़ता है। अब आता है यहाँ पे गुरु चांडाल योग का अंतिम दौर, ये है केतु का प्रभाव। ये भी नेगेटिव डालता है, ये जीवन में संघर्ष और चिंताएं देता है। तो यहाँ पे गुरु चांडाल योग है और इसका प्रभाव आपके जीवन पर अभी पड़ रहा है। अब मैं थोड़ा आपको क्या दूंगा, एक उपाय दूंगा और उसके कारण देखिएगा आप, यहाँ पे ये पूरा जाल बन रहा है नेगेटिव ऊर्जा।
और नेगेटिव ऊर्जा शरीर में अच्छी नहीं मानी जाती है। इसका सबसे पहला प्रभाव पड़ता है आपके मन पर और आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन उलझन में आ जाता है या जीवन में उलझनें बढ़ जाती हैं। व्यक्ति कई बार कंफ्यूजन में आता है, दुविधा में आ जाता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है कि क्या करना चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता, कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं। व्यक्ति उस चरम सुख का भोग को नहीं कर पाता है। और तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पे, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये चीज़ें उसमें विकार देने की कोशिश करती हैं। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक स्थिति पे। ये आर्थिक रूप से आपको बीमार करने का कार्य करता है, आपको दरिद्रता की ओर धकेलता है। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव, सबसे तीव्र प्रभाव इसका पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था वो सफलता का स्तर कहीं ना कहीं जो है माइनस की तरफ आ जाता है। मानी आपके जीवन की जो नींव है ये उसकी जड़ों को खोखला कर लेता है और फिर आपके शानदार जीवन को उसके गर्त में समाहित करता है और जीवन के महत्व को समाप्त करने की कोशिश करता है। अब आपको करना क्या चाहिए? देखो, बहुत सारे योग एक ही साथ बन रखे हैं, कहीं ना कहीं जो है ये श्रापित योग भी दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए क्या करेंगे आप? देखिएगा, एक तो ये पितृदोष का भी एक कारण होता है, ठीक है ना, एक्चुअल बता रहा हूं मैं, पितृदोष का भी एक कारण होता है ये। अब इसके लिए आपको क्या करना, ये पितृपक्ष आ रहे हैं, ठीक है ना, ये पितृपक्ष आ रहे हैं, अपने कुल पुरोहित से पूछ करके, जो आपका कुल पुरोहित होगा उससे पूछ करके किसी गंगा नदी के किनारे, जैसे हरिद्वार है, आपका बद्री नारायण में जो ब्रह्म कपाल है, आपका गया है, इन जगहों पे नदी के किनारे, मानी जैसे हरिद्वार है, नारायण शिला है, वहाँ पे वहाँ पे पितरों के निमित्त नारायण बलि की जाती है। अगर ये कर सकते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा, एक चीज जरूर करें फिलहाल, आप जो है अपने घर में किसी अच्छे कर्मकांडी विद्वान ब्राह्मण को बुला करके जो है जिसको हम कहते हैं सत्यनारायण भगवान की कथा कराएं विस्तृत रूप से, तो निश्चित रूप से आपके जीवन में चीज़ें बेहतरीन स्थिति में आनी शुरू हो जाएंगी, आपके रास्ते खुल जाएंगे, ठीक है ना। दूसरा, मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और एक जो है वनस्पति स्नान दे रहा हूँ। इसको विधिवत तरीके से करते रहें। यकीन मानिएगा, बहुत तुरंत तो नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे आपका जीवन बेहतरीन स्थिति में आएगा। और छत्तीसवें वर्ष से जो भाग्योदय की स्थिति है, चाहे आर्थिक रूप से हो, चाहे शारीरिक रूप से हो, चाहे रिश्तों के रूप में हो, चाहे करियर और धन के रूप में हो, आपके जीवन में बेहतरीन जो है स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी और इसका आपको लाभ होगा, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें, धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। ये अगर हम देखें थोड़ा सा जो है इस तरफ झुक रहा है, तो बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धोपे का काम भी आपको करना पड़ेगा। ये चीज़ें इस तरह से उभरती हुई दिखाई दे रही है और इस तरफ झल ढल रही है। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति की उंगली से बराबर है लगभग और मिडिल फिंगर से छोटी हैं दोनों उंगलियां। धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और अभी जीवन का मुख्य लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे सबसे छोटी उंगली देखें तो इस तरह से झुक रही है, माने धन कमाने की बहुत ज़्यादा ललक आपके अंदर है और इसका आपको आगे लाभ भी होगा, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी रहेगी। इसको नेचुरल तरीके से पूरा करने के लिए यहाँ तक आप नाखून बढ़ाएं तो आपको बहुत अच्छा जो है लाभ मिलेगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा। हृदय रेखा इस तरह से आ रही है, देवगुरु बृहस्पति पे जा रही है। आगे जाके खासकर जो है अड़तीसवें वर्ष से इसका प्रभाव ज़्यादा पड़ेगा आपके जीवन में। चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे कोई और काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे, ये निश्चित है।
मस्तिष्क की रेखा देखें तो क्रिएटिविटी को दिखा रही है ये, आपके अंदर बहुत अच्छी क्रिएटिविटी रहेगी, आपको लंबी और हवाई यात्राओं का बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और कहीं ना कहीं जीवन बेहतरीन रहेगा। इसके बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ पे देखेंगे तो मंगल की रेखा भी यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। आगे भाग्योदय इस स्थिति में है कि आने वाले समय में आपका कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी, आपका काम चल जाएगा और ये स्थितियां यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे इस तरह से ये इस प्रकार से हो रहा है, ये बहुत अच्छा है। मानी आपका बुढ़ापा एक अमीर इंसान बनकर रहेगा। आगे जनरेशन के लिए आप खूब प्रॉपर्टी, खूब धन जोड़ेंगे और यात्राएं अपने जीवन काल में खूब करेंगे। खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से आपका जीवन में ज़्यादा सफलता मिलेगी। यहाँ पे देखेंगे 36 ईयर से करियर और धन में बड़ा लाभ दिखाई दे रहा है। शुक्र का पर्वत बहुत ज़्यादा फूल गया है। जब शुक्र बहुत ज़्यादा फूल जाता है और बृहस्पति कमज़ोर हो जाता है तो ये नेगेटिव प्रभाव देता है, ठीक है ना। तो इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करें। निम्न मंगल देखें और उच्च मंगल देखें तो दोनों बहुत अच्छा है। तो एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा, कोई भी आपसे मिलेंगे तो वो कंफर्टेबल फील करेगा। बृहस्पति के बारे में मैंने बता दिया है, बृहस्पति कमजोर दिखाई दे रहा है। शनि पे देखें तो दो रेखाएं इस प्रकार से बन रही हैं और कहीं ना कहीं जो है ये बता रहा है कि जीवन काल के छप्पन वर्ष के बाद भी आपके जीवन में ऐसी स्थितियां आ रही है कि एक से ज़्यादा स्रोतों से आप धन अर्जन करेंगे। रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आपका आकर्षण रहेगा, इसकी नॉलेज भी रहेगी। अभी यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फूल गया है, गंभीर व्यक्तित्व तो दे रहा है, लेकिन बेवजह की चिंताएं भी अभी ढाई वर्षों तक स्पष्ट दिखाई दे रही है और कोई ना कोई ऐसी वजह बना सकता है ये जिसके कारण कहीं ना कहीं तनाव रहे और सुबह उठने में आलस्य रहे। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सूर्य पे बहुत ज़्यादा रेखाएं हैं, बहुविचार उत्पन्न कर रहा है, कभी कुछ करना चाहते हैं, कभी कुछ करना चाहते हैं, लेकिन कुछ भी सफलतापूर्वक नहीं कर पाते हैं। ये इस चीज़ को बता रहा है और चीज़ें निखर कर अभी नहीं आ पा रही है। तो एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसको विधिवत तरीके से करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ होगा। ये बहुत ज़्यादा फूल गया है, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। अभी बुध भी जो है वाणी की ताकत बहुत अच्छी नहीं है, किसी को कुछ और बोलना चाहते हैं वो कुछ और समझ पाएगा, इस प्रकार की चीज़ों को ये दे रहा है। चंद्रमा भी हल्का कमज़ोर यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं मन थोड़ा सा खराब सा कभी-कभी रह सकता है, तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए भी छोटा सा उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें तो निश्चित तौर पे बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।